अब हम सोल्व करेंगे practical number four. Calculate gross profit on the basis of the following information. हमें ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है और हमें इन्फॉर्मेशन दे रखी है, यानी कि आइटम्स दे रखी है उनके बेसिस पे। क्या कुछ आइटम देख लेते हैं। परचेजेज, रिटर्न आउटवर्ड, यानी कि purchase return, return outward, return outward को बोलते हैं purchase return. Carriage outward, carriage inward, wages. जो कैरेज आउटवर्ड होता है वो इसके अंदर नहीं आता है, सीधा पी एंड एल अकाउंट के अंदर शो किया जाता है। उसके बाद है हमें एक एडजस्टमेंट दे रखी है, three fourth of the goods are sold for rupees six lakh. इसके बाद बोल रखा है कि थ्री फोर्थ जो गुड्स है वो सेल की है छः लाख रुपए की। तो अब ये देखिए कि हमें ये बात बोली गई है ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है। हमने लास्ट समय देखा है कि ग्रॉस प्रॉफिट निकालने के लिए हमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड चाहिए होती है। तो सबसे पहले हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालेंगे। तो चलिए हम सम सोल्व करते हैं। सबसे पहले निकालेंगे cost of goods sold. Cost of goods sold, इसके अंदर क्या कुछ आएगा, परचेजेज माइनस रिटर्न आउटवर्ड, उसके बाद कैरेज आउटवर्ड। मैंने बता दिया आपको कि जो कैरेज आउटवर्ड होता है वो पी एंड एल अकाउंट के अंदर आता है। तो अब उसके बाद है कैरेज इनवर्ड, कैरेज इनवर्ड लिखेंगे, कैरेज इनवर्ड। उसके बाद है वेजेस, वेजेस भी इसके अंदर लिखे जाएंगे। तो अब हम निकालते हैं, परचेजेस लिखते हैं, परचेजेस है six lakh eighty thousand rupees के। उसके बाद रिटर्न आउटवर्ड, ये बाद में दिखा देंगे एक बार। कैरेज इनवर्ड लिखते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का। उसके बाद वेजेस फिफ्टी थाउजेंड के ऐड करने हैं और ये माइनस कर देते हैं purchases return thirty thousand rupees के। तो अब ये निकाल लेते हैं कितना आता है। तो six lakh eighty thousand plus twenty thousand plus fifty thousand minus thirty thousand, ये आ जाता है seven lakh twenty thousand rupees. Seven lakh twenty thousand rupees ये आ गई हमारी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो ये हमें क्या बोला गया है कि three fourth of the goods, three fourth of the goods are sold for rupees six lakh, यानी कि जो हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकाली है इसका हम थ्री फोर्थ कर देंगे। यह मैं यहाँ पर लाइन लिख देती हूँ, three fourth of the goods sold for rupees six lakh.
तो इसका मतलब ये है कि जो हमने कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकाली है उसका थ्री फोर्थ करना है। तो seven lakh twenty thousand into three by four, तो ये आ जाता है, तो ये आ जाता है पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये, पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये। तो ये आ गई हमारी कॉस्ट। ये हमें बोला गया है कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का थ्री फोर्थ निकालना है, तो ये हमने निकाल दिया, यानी कि ये हमारी आ गई पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये कॉस्ट आ गई है। तो अब हमें जो बोला गया था ग्रॉस प्रॉफिट निकालना है, ग्रॉस प्रॉफिट के लिए हमारे पास जो सेल्स है, सेल्स बता रखी है छः लाख रुपए की है और जो कॉस्ट है वो आ गई पाँच लाख चालीस हज़ार की। तो हम निकाल सकते हैं, तो लिख देते हैं gross profit is equal to sales minus cost of goods sold. तो कितने आ जाती है, सेल्स है छः लाख रुपए की, छः लाख रुपए की गुड्स है और पाँच लाख चालीस हज़ार की, सॉरी छः लाख की सेल की है, पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये कॉस्ट है। तो ये लेस कर देंगे तो आ जाता है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। यानी कि जो सेल हुई है वो हुई है छः लाख की और जो कॉस्ट है गुड्स की वो है पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये, पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये है। तो यानी कि जो छः लाख सा, सॉरी, सा, साठ हज़ार रुपये है ये हो गया ग्रॉस प्रॉफिट। तो ये आ गया हमारा answer, gross profit is equal to sixty thousand rupees. ये हो गया हमारा सम सोल्व।